दिल्ली सरकार के कैमिनेट मंत्री और मध्यप्रदेश के प्रभारी गोपाल राय इन दिनों भोपाल दोरे पर हैं। नगरी निकाय चुनाओ को देखते हुए आमादमी पारटी ने भोपाल में विशाल फ्रंकल पर रहली का आजन किया। इस दोरान गोपाल राय ने भाजपा और कॉंग्रेस पर जम का निशाना साथा और कहा कि जनता इनके भ्रष्टा चार से तंग आ गई है। उन्होंने कहा कि अब आमादमी पारटी जनता की आवाज बनेगी। दिली सरकार के केमिनेट मंतरी गोपाल राय ने नगरी निकाई चुनाओ को लेकर कहा कि आमादमी पार्टी नगरी निकाई चुनाओ पूरे धंसरा लेगी। यह चुनाओ सत्ता और जनता की बीच का है और आमादमी पार्टी जनता की आवाज बनेगी। उन्होंने का चुनाव तीन विशेश मुद्दों को लेकर लड़ा जाएगा जिसमें टैक्स, सच्छता और ब्रष्टाचार मुख मुद्दा होगा गोपाल राई ने कहा कि चुनाव में अगर आम आदमी पार्टी जीती है तो हाउस टैक्स माफ करेंगे और कमर्शिल टैक्स हाफ किया जाएगा उन्होंने कॉंग्रेस और भाच्पा पर आरोप लगाती हुए कहा कि जनता ने कॉंग्रेस की सरकार बनवाई जिसमें कॉंग्रेस रिधायक के जाकर भाच्पा में मिल गए और जनता को दोगा दिया उन्होंने कहा जिस चुनाओ दिल्ली की तर्च पर आजाएगा घरगर जाकर जन्ता से सीधा समवाद होगा आमजन से बात की जाएगी इस दोरान आपकी रेली में बड़ी संख्या में कारकरता और आमजन मुझूद रही भारती जन्ता पार्टी की स्टरकार देगी भारती जन्ता पार्टी के सासन में जिस तरह से व्रश्टाचार हुए बेरुज़गारी का संकट आया किसानों के उपर गोलियां चली बिजली के दाम महें हुए भाजपा सरकार की नितियों से परिसान होकर के मद्य प्रदेश की जन्ता ने एक बड़ा बदलाव किया और कांग्रेस को अपना समर्थम दे लेकिन मद्य प्रदेश के जिहास में पहली बार हुआ है कि जन्ता में सरकार किसी और पार्टी की बनाई आज सरकार किसी और पार्टी की चल रही है और वो अपने आप नहीं हुआ है आज अगर भाजपा की सरकार बनी है दुबारा तो वो कांग्रेस के समर्थम से बनी है कांग्रेस के निताओं और विधायकों के मिलने से बढ़ी है अब तक इतिहास रहा मद्द प्रदेस में दो पार्टी का सासन तंक्रगा कांग्रेस की सरकार रही लोगों ने बदल के भाजपा को मुखा दिया भाजपा की रही मुखा दिया कांग्रेस को लेकिन आज पहली बार जॉइंट प्रंट सरकार चला रहा कांग्रेश के भी विधायक इसमें सामिल है और भाजपा के भी विधायक इसमें सामिल है इनको जनता ने चुना था मद्ध प्रदेश में पहली बार एक बैक्यूम क्रियेश हुआ जिन लोगों ने कांग्रेश को ओठ दिया था आज अपने आपको ठगा हुआ मैसूस कर रहे है कि आखिर अगर हम भाजपा को हटाना चाहते हैं तो कांग्रेश हटा भी सकती है नहीं हटा सकती है और अगर हम ओ से मद्द प्रदेश के युवाओं को एक विकल्ब की तलास है आम आदमी पार्टी लोकल बॉड़ी एलेक्सर में पूरी मजबूती के साथ चुनाव लड़ने के तयारी कर रही है और जैसा कि आप जानते हैं कि पहली पार्टी है जिसमें अपने अस्थाने चुनाव के लि हम तयारी कर रहे हैं और जल्दी आम आदमी पार्टी की दूसरे लिस्ट भी आएगी संकल प्रेली और आम सभा को लेकर पंकर सिंग ने कहा कि उन्हें सभा करने की अनुवती में सरकार में अरंग लगाया कॉंग्रिश और बाश्पा की लगातार सभाय हो रही है लेकिन कि प्रदेश अध्यक्षे पंकर सिंग हमारे साथ हैं कुछ सभाव और रहनी को लेकर प्रेशानी जताई हैं इने यह मात करते हैं थोड़ा सब पंकर जी क्या प्रहानी हुई भाजपा और कॉंग्रेस की लेली और आपको रहनी का परमीशन या सभाव करने का परमीशन ने सभाव कर लेकर तो ऐसी कौन सी दिककत है उसको लेकर कल परमीशन को लेकर तो ऐसी कौन सी दिककत है जब उहां पर असिपेट रोड पर कॉंग्रेस की भाजपा की तमाम तरह के अने कब बाली तरह के तो कारम हो रहे हैं इसलब कारकम जब हो रहे हैं तो आम अधिर के कारकम में व्यभधान की उफळपन क किया रहा है ऐसा क्या डर है झा दर हैं हमाधिर की रेलीं और सभा से भारती जनता पाटी को और सासन प्रसासन को शायद गुजरात के चिनाव से भाजपर ने सीख लोगी कि आम आद्मी पाटी खेर अभी गोपाल राय जी कैबिनेट मंती बिली सरकार में हैं हुआ हैं संकल प्रेली किन बुद्धों को लेकर आप आगे बढ़ेगे रैली में क्य को संबोधित भी करेंगे आम आधी पाटी पुरे प्रदेश के अंदर अपना संगठन बिस्तार साथ ही जनता के मुद्धे पे संघर्स और इसके साथ साथ चुनावी तैयारी का काम तेजी से करने जा रही है तमाम कारकरता हमारे मौजूद रहेंगे सब कारकरताओं को नि आधी और आगे भी लिश्टी जारी हो गए कब नहीं कब लemo激ाई यद्यू एढ़े अग अग्ले ले जारी कर दी दूसरी सूचि के आरे हैं दूसरी सूची भी तैयार हो एए है आज जल्दी वह जारी कर दे एग। आज यूदी राश् की नेत्रतों हमारे बीच में सुर हैं ब्रश्टाचार स्वच्चिता को लेकर कुछ नगरी निकाय में हाफ पुरेट करने का क्या मुद्धी रहेंगे क्या बताना जाएंगे अज हमारे प्रवारी माध्य के माध्यम से आमाधी पार्टी ने कहा है कि जहां पर हमको मौका मिलता है नगरी निकाय चुनावों में आमाधी पार्टी वहां जो हाउसिंग टेक्स है उसको माफ करेगी और जो कामर्सल टेक्स है उसको हाफ करेगी इसी के साथ आमाधी पार्टी जो साफ सफाई का मुद्धा है उस मुद्धे को न केवल मुख्य सड़कों में बलकि कालोनियों की जो सड़कें हैं अंदर मोहल तर तीसरी चीज है कि पार्टी प्रदेश के अंदर जनता के मुद्दे हैं जो छुट-पुट-मुद्दों के लेकर नगरी निकाय चेत्र में लोग जाते हैं एक सार्टीफिकट बनबाने से लेकर हर चीज के लिए उनको भोष देनी पड़ती है तो वह भरस्टाचार भी आ आधमी पार्टी में देखा गया है युवाओं को चांस मिला चूट कि आप भी एक युवा हैं प्रदेश अधिक्ष है तो आप क्या चाहेंगे आमाबली पार्टी में युवा आगया आए क्या संदेश देने चाहेंगे तेखी हुआ का मतलब होता है बदलाओ की और अगर दिया कमलनाथ जी को के नेतरत में लेकिन कांग्रेसी बिधायक मंत्री तक जाके भाजपा की गोदी में बैठ गए तो प्रदेश का इवा अपने आपको चला हुआ मैसोस कर रहा है ठगा हुआ मैसोस कर रहा है आमाधी पार्टी एक प्लेटफॉर्म प्रदान कर रही है कि आईे मिल के यहां मद्ध प्रदेश में जो ये भाजपा और कांग्रेश की मिली जुली लूट चल रही है उनके सथ साथ मिल के जो लूट रहे है प्रदेश की जंता को उसको रोंके यहां से भरष्टाचार को खतम करें और यहां नई व्रवस्ता दें जिसमें सबको बिजली पानी उनको उनके बुनियादी हक मिल सकें उनके अधिकार मिल सकें तो ये थे हमाई साथ प्रदेश अध्यक्ष पंकर सिंग जिनका साफ कहना है कि आम आदमी पार्टी युवाओं की ओर ध्यान दे रही है चुकि जनता ठगा मैसूस कर रहे इसलिए आम आदमी पार् पर लेहरियों से संस्क्रिते क्षाने बाने ता हे चंबर के प्रों से नक्सवादियों के गड्ड़ जोपडसी डेश्यक्ते लोसे मेलो तक हुल्प्रकुयों तक ह्लगों फोल से शेहश मैने पर वीवापार से whipping व्योग आप देख रहे हैं तकल्नियू